भगवान भूद को ग्यान की प्राप्ती कहा हुई थी? भगवान भूद को ग्यान की प्राप्ती बूद ग्या में हुई थी दोस्तों दुसरा कुश्चन है आर समाज की स्थापना किस ने की? आर समाज की स्थापना स्वामी द्यानद ने की थी? पंजाबी भासा के लीपी कौन सी है पंजाबी भासा के जो लीपी है वो गुरु मुखी लीपी है भारत की मुख भूमी का दक्षिंतम किनारा कौन सा है जो साउथान मुस्ट पॉइंट है वो कौन सा है कन्या कुमारी वैसे इंद्रा पॉइंट भी इसका एक option होता है भूमी के बाद करे दक्षिंतम भूमी तो कन्या कुमारी और ऐसे दक्षिंतम छोड़ पूशे आपसे तो इंद्रा पॉइंट होगा भारत में सबसे पहले सुड किस राज में निकलता है सुड जो सबसे पहले निकलेगा दोस्तो अरुनाचल परदेश में इसको याद रखने के मैं आपको ट्रिक बताता हूँ मान लेजे यह जो है भारत ऐसे है ठीक तो इधर इस्ट होता है ठीक और सुरज जो उगता है इस्ट के तरफ उगता है तो यहाँ पर अरुनाचल परदेश है तो सबसे पहले जो सुर्ज होगेगा वो अरुनाचल परदेश में होगेगा इंसूलिन का परयोग किस बीमारी के उपचार में होता है तो उसका ओप्सन है मधुमे मधुमे के इलाज में इंसूलिन का उपयोग होता है बीहु किस राज का परसीत्ते वहार है असाम का परसीत्ते वहार है बीहु कौन सा बीटामिन आवले में प्रचूर मातरा में मिलता है बीटामिन सी भारत का पर्थम गौनरल जनर्रल कौन था वो था बिलियम बेंटिक नेक्स्ट बात करते हैं कागज का अविस्कार किस देश में हुआ चीन में कागज का अविस्कार हुआ है गोतम बूद का बच्पन का नाम क्या था सिधार्थ भारत में ससस्त बलो का सरवच सेनापती कौन होता है तो सर्वच सेनापती होता है राष्टपती रतोंधी किस बिटामिन की कमी से होता है तिया होता है बिटामिन एकी कमी से पोंगल किस राज का तेवहार है तो है तमिलाडू तेवहार से बहुत सारे कुष्टन पुछे आते हैं अब से एक प्रस्न पुछता हूँ, ओनम, ओनम किस राज का राज तेवहार है, अब हमें comment section में बताएं, गिद्धा और भांगरा, किस राज का लोकनिवित है, तिया है पंजाब का, टेलिविजन का अब इसकार किस ने किया, जोन लोगी बैर्ड, यानि कि जे एल बैर्ड भी इसको बोलते हैं, तो जोन लोगी बैर्ड ने टेलिविजन का अब इसका किया था, भारत की पहला महिला सासी का कौन थी, रजिया सुल्तान, जो की बिलों करती है दोस्तों, स्लेव डाइनेस्टी, यानि कि गुलामों से, मचली किस सहायता से सास लेती है, तिया गलफ़रों कि सहायता से सास लेती है, जिसे इंग्लीस में हम गिल्स बोलते हैं, इंकलाब जिन्दाबाद का नारा किसने दिया था, इंकलाब जिन्दाबाद का नारा दिया था, भागत सिंखने, तो आईए अब बात कर लेते हैं, next question, जालिया व summation कि जालिया वाना बाग हत्याकंड वो और कहां हुआ जालिया वाला बाग हत्याकंड 1919 को अमरीत सर में हुआ था जो कि जनरल डाहर ने कराया था 1949 में कांग्रेश छोड़ने के बाद सुभास चंद्रबोर्स ने किस दल की अस्थापना की सुभास चंद्रबोर्ण ने स्थापना की थी दोस्तो forward block दल के स्थापना की थी कॉंग्रेस छोड़ने के बाद पंजाब केसरी के नाम से किसे जाना जाता है तो लाला लाजपतरय को पंजाब केसरी कहा जाता है Sonders की हत्या किसने की? तो संडर्स के हत्या भगत सिंगने की थी जिसके कारण उन्हें फासी दी गई थी 1857 के बिद्रोह में किस ने अपना बलिदान सबसे पहले दिया तो मंगल पांडे ने सबसे पहले अपना बलिदान दिया था भारत की पहली महिला राजजेपाल कौन थी सरोजनी नैडू भारत की पहली महिला राजजेपाल थी माउंट एबरेस्ट पर दो बार चटने वाली पहली महिला कौन थी संतोस यादो ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई राजाराम मोहन राय स्वामे द्यानंद सर्स्वती का मूल नाम क्या था मूल संकर मूल नाम क्या था तो मूल संकर ऐसे भिया प्याद रख वेदो की और लोटो का नारा किसने दिया था द्यानंद सर्स्वती ने और द्यानंद सर्स्वती का नाम क्या था मूल संकर राम क्रिष्न मिशन की एस्थापना किसने की स्वामी विवेकानंद ने स्वामी विवेकानंद के गुरु जे थो दोस्तों रामक्रिष्न परमंस थे उन्हीं के नाम पर इन्होंने रामक्रिष्न विशन के स्थापन की थी भासकोडिगामा भारत कब आया भासकोडिगामा भारत आया था 1498 इसापुर्व में इसके रिगार्डिग एक और कुश्चन पुछाया था दोस्तों कि कहां पर आया था तो राजा जो इन्होंने कलिकट द्वीप पाया था और जमोरियन के राजा ने इनका स्वागत किया था भासको डिगामा कहां का रहने वाला था तो भासको डिगामा पुर्तगाल का रहने वाला था इन्होंने ही भारत की खोच की थी हावा महल कहां एस्थित है तो हावा महल एस्थित है दोस्तो जैपुर में रिटे सब्सक्राइब को नान जाता है तो शीक धर्म का संस्थापक किस गुरु को माना जाता है तो सीखो का पढ़ों के वार कौन सा है तो सीखो का पर्मुख तेवार जो है फिरुआई जिनके लिए एक स्टैचु भी बनाई गई है जो कि गुड़रात में है नेता जी किस महापुरुस को कहा जाता है सुभास चंदरबोस को दिए इस्तित्राल भादुर सास्त्री की समाधी का क्या नाम है आप से कमेंट स्रिक्शन में एक क्वेश्चन पुछता है उसका जवाब हमें दिएगा कि महात्मा गंधी के समाधी का विष्न परवाण उसी भीषन परवाण से गीता बना हुए है अर्थसию्ट्रास्त्र क जैके सिंसन लिखी चंध्रबोस के भुरु दिए और उन्हें उन्हें जो कि नंद वंस्वादीर उसके गुवाओ बाराई का देश की नाम से परसीध है जपान waves के डिषय को स है नाम से परसीध है फ्रैप्ल्रों तो ओनम केरलगराज का प्रसरीदेवार है, जो कि मैंने आप से क्विट्टन भी पूछा था, दिर्ली भारत की रजधानी कब बनी दिर्ली भारत की रजधानी दोस्तो बनी थी, 1911 में, सबसे चमकिला ग्रह कौन सा है? तो सबसे चमकिला ग्रह शुक्र है, दोस्तो यह था अम मारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले धन्यवाद दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में